तो House of the Dragon का नया सीजन आने वाला है, पर क्या आपको एक एक डिटेल याद है कि पिछले सीजन में क्या हुआ था? नहीं याद है तो कोई बात नहीं, मैं आपके लिए डिटेल रिकैप लेकर आया हूँ, जिससे आपको पिछला सीजन याद भी आ जाएगा और नए सीजन को देखने में मजा भी आएगा। House of the Dragon के नए सीजन के लिए सब एक्साइटेड हैं और होंगे भी क्यों नहीं। पिछले सीजन ने क्या जबरदस्त धूम मचाई थी। मैं गेम ऑफ थ्रोन्स और House of the Dragon का बहुत बड़ा फैन हूँ, जहाँ पिछले सीजन की एंडिंग आज भी मेरे दिमाग से नहीं जा रही। तो ये रिकैप मेरी तरफ से है आपके जैसे फैन के लिए, जहाँ वो सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए सीजन 2 देखने से पहले। अगर आप गेम ऑफ थ्रोन्स और House of the Dragon की दुनिया के बारे में पहली बार जान रहे हैं तो मैं आपको कुछ चीजों के बारे में बताना चाहूंगा, जैसे हैंड राजा के मंत्री जैसा होता है, ग्रैंड मास्टर नॉलेज और मेडिसिन का ध्यान रखते हैं, ग्रेट काउंसिल में वेस्टेरोस के सारे बड़े हाउसेस के लॉर्ड्स आते हैं, स्मॉल काउंसिल में राजा को सलाह देने और उनके काम संभालने वाले लोग आते हैं। और जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं पहले बता दूं कि टारगेरियंस में शादी के रूल्स अलग हैं। वो लोग ज्यादातर अपने खून में ही शादी करते हैं ताकि ड्रैगन राइडिंग उनके खून में ही रहे, और ये रिवाज कई टारगेरियन यहाँ भी फॉलो करेंगे। तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ season recap House of Dragon season 1 का। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। ये सीरीज शुरू होती है ओल्ड किंग जेहेरिस टारगेरियन के दिखने से, जिनके दोनों बेटों के मरने के बाद वो अपने वेस्टेरोस के लॉर्ड्स की महान समिति यानी ग्रेट काउंसिल के आगे प्रस्ताव रखते हैं कि उनके बाद वेस्टेरोस पर कौन राज करेगा, कौन वेस्टेरोस की गद्दी आयरन थ्रोन पर बैठेगा। ग्रेट काउंसिल जेहेरिस के पोते प्रिंस विसरिस को चुनती है, बजाय कि समझदार पोती प्रिंस रेनीस के, जो कि विसरिस से बड़ी थी। अपने राज के 9 साल बाद किंग विसरिस टारगेरियन एक प्रतियोगिता यानी टूर्नामेंट रखते हैं उनकी वाइफ क्वीन एमा एरिन की प्रेगनेंसी को सेलिब्रेट करने के लिए, इस बात का कॉन्फिडेंस रखते हुए कि इस बार उन्हें बेटा होगा जिसे वो राजगद्दी का वारिस चुनेंगे। किंग विसरिस की अपनी छोटी समिति यानी स्मॉल काउंसिल में master of ships Lord Corlys Velaryon राजा को बताते हैं कि वेस्टेरोस के पास एसोस कॉन्टिनेंट में फ्री सिटीज ने एक होकर ट्रायर्की बनाई है, जिससे वो वेस्टेरोस के शिप ले जाने वाले रास्ते को बर्बाद करने वाले हैं। पर स्मॉल काउंसिल उनकी बात को नहीं सुनता। वहीं उस काउंसिल में किंग विसरिस का hand sir Otto Hightower Viserys के भाई और अभी के वारिस और शहर के वॉच कमांडर प्रिंस डेमन को क्रिटिसाइज करता है उसके बेरहमी से हर क्रिमिनल को पनिश करने के लिए। किंग विसरिस की इकलौती बेटी रेनेरा और उनके हैंड ऑटो हाईटावर की बेटी एलिसेंट अच्छे दोस्त होते हैं। टूर्नामेंट में एक जवान नाइट सर क्रिस्टन कोल डेमन को हरा देता है। उसी दौरान क्वीन एमा का बच्चा होने वाला होता है, जिसमें उन्हें दिक्कत हो रही होती है। तब किंग विसरिस से पूछा जाता है कि वो बच्चे को बचाना चाहते हैं या अपनी वाइफ को, जिसपे विसरिस अपने बच्चे को चुनते हैं और खूंखार सी सेक्शन किया जाता है, जिसमें क्वीन एमा मारी जाती है और जो बच्चा होता है उसका नाम तो रखा जाता है बेलॉन, पर वो भी कुछ देर बाद मर जाता है। तब स्मॉल काउंसिल किंग विसरिस को अपना नया वारिस चुनने की विनती करती है, पर विसरिस मना कर देते हैं। तभी किंग का हैंड ऑटो हाईटावर उन्हें बताता है कि उनका भाई डेमन उनके बेटे की मौत का जश्न मना रहा है, बेलॉन को एक दिन का वारिस बताते हुए।
इस बात से गुस्सा होकर किंग विसरिस अपने भाई डेमन टारगेरियन को अपने शहर किंग्स लैंडिंग से निकल जाने का आदेश देते हैं, जिसके बाद वो अपनी इकलौती बेटी प्रिंसेस रेनेरा को अपना वारिस चुनते हैं, यानी heir to the Iron Throne. एक बहुत बड़ी सेरेमनी होती है जहां वेस्टरॉस के सारे लॉर्ड्स कसम खाते हैं कि विसरिस के बाद प्रिंसेस रेनेरा ही वेस्टरॉस पर राज करेगी, जिसके बाद किंग विसरिस रेनेरा को वेस्टरॉस के पहले टारगेरियन राजा एगॉन द कॉन्करर का सपना बताते हैं कि भविष्य में नॉर्थ से एक ऐसी सर्दी आएगी जिसके आगे टूटा हुआ वेस्टरॉस खड़ा नहीं हो सकता, इसीलिए आयरन थ्रोन पर एक टारगेरियन का होना जरूरी है जो कि पूरे वेस्टरॉस को एक करके इस सर्दी से लड़ सके। एपिसोड टू शुरू होता है छह महीने बाद, जहां डेमन टारगेरियन वेस्टरॉस के कैपिटल किंग्स लैंडिंग से निकाले जाने के बाद बस गया है टारगेरियंस के अपने कासल ड्रैगनस्टोन में। दूसरी तरफ प्रिंस एडमिरल क्रेगास ड्रेहार, जिसको क्रैब फीडर के नाम से भी जाना जाता है, वो एसोस की ट्रायर्की की तरफ से वेस्टरॉस के शिप जाने के रास्ते में पड़ने वाले आइलैंड में आतंक मचाना शुरू करता है, जिसके लिए कॉर्लिस वेलारियन ने पहले ही चेतावनी दी थी। रेनेरा इसके लिए कहती है कि उन्हें ड्रैगन्स लेकर जाना चाहिए इस परेशानी से निपटने के लिए, जिसके लिए किंग विसरिस की स्मॉल काउंसिल रेनेरा के सजेशन को नकार देते हैं और उसे भेज देते हैं अपना किंग्स गार्ड चुनने के लिए। प्रिंसेस रेनेरा के आगे कई नाइट आते हैं, पर वो सबको इग्नोर करते हुए सर क्रिस्टन कोल को चुनती है, क्योंकि वहां वो अकेला नाइट था जिसे लड़ाई का एक्सपीरियंस था। किंग विसरिस अपनी पत्नी और बच्चे के मौत के दुख में अभी भी थे, जिसके लिए उनका हैंड सर ऑटो हाई टावर अपनी टीनेज बेटी लेडी एलिसेंट को दुखी राजा को सांत्वना यानी कंसोल करने के लिए भेजते हैं, जो कि विसरिस को सलाह देती है कि वो अपनी बेटी रेनेरा से बात करे उनके वापस शादी करने के लिए। राजा की शादी के लिए लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन और उनकी वाइफ प्रिंसेस रेनीज अपनी 12 साल की बेटी लेना वेलारियन का प्रस्ताव रखते हैं। वेलारियन और टारगेरियन दोनों वेलीरियन रूट से आते हैं और यही आइडिया था इस प्रपोजल के पीछे कि ये दोनों वेलेरियन घर एक हो जाएं। दूसरी तरफ स्मॉल काउंसिल को पता चलता है कि डेमन अपने आप को राजा का असली वारिस ठहराते हुए ड्रैगन एग्स ले गया है और अब वो ऑलरेडी शादीशुदा होते हुए अपनी रखेल मिसेरिया से शादी करेगा। किंग विसरिस का हैंड ऑटो अपनी छोटी सी टुकड़ी लेकर जाता है ड्रैगन स्टोन उन अंडों को लेने। रेनेरा उनके पीछे आती है अपने ड्रैगन सिरैक्स पे और डेमन को अपने झूठे दावे ठुकराने और अंडे वापस करने पर मजबूर करती है। वहीं किंग्स लैंडिंग में किंग विसरिस सबके आगे ऑटो हाई टावर की बेटी एलिसेंट से शादी करने की बात रखता है, जिससे कॉर्लिस वेलारियन गुस्सा होकर वहां से चला जाता है और डेमन से जाके हाथ मिला लेता है। रेनेरा और एलिसेंट के बीच की दोस्ती भी कड़वी हो जाती है। एपिसोड थ्री शुरू होता है तीन साल बाद। तीन साल से लॉर्ड कॉर्लिस और प्रिंस डेमन एक साथ मिलकर क्रैब फीडर और उसकी आर्मी से लड़ रहे थे स्टेपस्टोन्स में, वो भी बिना किंग विसरिस के सपोर्ट के। दूसरी तरफ किंग्स लैंडिंग में किंग विसरिस एक बड़े शिकार का उत्सव प्लान कर रहे होते हैं ताकि अपने और अपनी प्रेग्नेंट क्वीन एलिसेंट के बेटे एगॉन का दूसरा बर्थडे मनाए। रेनेरा को अपने पिता पर गुस्सा आ रहा होता है कि वो उसके सौतेले भाई एगॉन को ज्यादा अटेंशन दे रहे हैं। किंग विसरिस बीमार भी हैं, जो कि सत्रह साल की रेनेरा को समझाते हैं कि वो एक मजबूत परिवार में शादी करे और अपने वंश को आगे बढ़ाए। कई अच्छे प्रिंस का नाम लिया गया, जिनमें ऑटो हाई टावर रेनेरा के दो साल के सौतेले भाई तक का नाम लेता है। किंग विसरिस को ये बात अजीब लगती है, वहीं लॉर्ड लाइनल स्ट्रॉन्ग राजा को सलाह देते हैं कि वो रेनेरा की शादी लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन के बेटे सर लेनोर वेलारियन से कर दें, जिससे इन दोनों घरों के बीच का तनाव भी ठीक हो जाए। अपने मन के सारे डाउट हटाते हुए विसरिस रेनेरा को भरोसा दिलाते हैं कि उसके सौतेले भाई के आने से कुछ बदल नहीं जाएगा और वो ही अभी भी उनकी वारिस है, जो कि अपने लिए लड़का खुद चुन सकती है। दूसरी तरफ ऑटो हाई टावर और उसका भाई होबर्ट हाई टावर पीठ पीछे एगॉन को राजा का वारिस बनाने की स्कीम सेट कर रहे होते हैं, जिससे हाउस हाई टावर की पावर और उनका रुतबा बढ़े। स्टेपस्टोन से कॉर्लिस वेलारियन का भाई वेमन वेलारियन राजा से मदद मांगता है, जिसके लिए किंग विसरिस स्टेपस्टोन से मदद भेजने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये बात जानते ही डेमन समझ जाता है कि अब वो खुद को प्रूव नहीं कर पाएगा और इसीलिए वो खुद को चारा बनाकर क्रैब फीडर को बाहर निकलवाता है, जिसके बाद कॉर्लिस वेलारियन की आर्मी उसका साथ देती है और डेमन राजा की मदद आने से पहले ही क्रैब फीडर को खत्म करता है और जंग जीतता है। Episode 4 शुरू होता है रेनेरा के जगह जगह जाके अपने लिए अच्छा वर ढूंढने से, पर उसको कोई नहीं मिला, जिसके बाद वो वापस किंग्स लैंडिंग आ जाती है। डेमन टारगेरियन स्टेपस्टोन्स के ज्यादातर हिस्सों पर जीत पाकर वापस किंग्स लैंडिंग आता है, जहां उसने अपने आप को बुलाया king of the narrow sea. Daemon king Viserys के पास आता है और उनके आगे सर झुकाता है, जिसके बाद दोनों भाई एक होकर जश्न मनाते हैं। एलिसेंट और रेनेरा भी वापस दोस्त बनते हैं। शाम होते ही डेमन और रेनेरा निकल जाते हैं किंग्स लैंडिंग के सैर पर, जहां वो एक अजीब सा प्ले देखते हैं और एक तवायफ खाने में जाते हैं। डेमन रेनेरा को सिड्यूस करता है पर वो खुद को रोकता है और रेनेरा को वहीं छोड़कर चला जाता है। रेनेरा महल में वापस आती है और अपने किंग्स गार्ड सर क्रिस्टन कोल को सिड्यूस करती है। किंग्स गार्ड किसी के साथ इंटीमेट नहीं हो सकते, पर क्रिस्टन कोल आयरन थ्रोन के एयर को मना नहीं कर पाता। रेनेरा और डेमन के किंग्स लैंडिंग में इंटीमेट होने की खबर ऑटो हाई टावर को अपने गुप्तचरों से मिलती है, जो कि सीधे किंग विसरिस को ये बात बताते हैं। एलिसेंट भी ये बात सुन लेती है और अकेले में रेनेरा से इस बारे में पूछती है, पर रेनेरा कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है, उसको किसी ने नहीं छुआ। किंग विसरिस पहले डेमन के पास जाते हैं और उससे पूछते हैं। डेमन नशे में धुत इस बात से मना नहीं करता और अपने भाई से रेनेरा का हाथ मांगता है। विसरिस कहता है कि डेमन ताज पाने के लिए इतना नीचे कैसे गिर सकता है, जिसके बाद वो डेमन को वेल भेजते हैं जहां डेमन की पत्नी रहती है। इस पूरे कांड से बचने और अपने आयरन थ्रोन की मजबूती के लिए विसरिस रेनेरा को ऑर्डर देते हैं कि उसकी शादी लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन के बेटे सर लेनोर वेलारियन से होगी। रेनेरा इसके लिए ऑटो हाई टावर पर इल्जाम लगाती है कि उसने उसके पिता को मैनिपुलेट किया है ताकि उसका खुद का फायदा हो सके, जिसके बाद विसरिस ऑटो से उसकी हैंड की पोजीशन छीन लेते हैं और सर लाइनल स्ट्रॉन्ग को बनाते हैं नया हैंड। दूसरी तरफ ग्रैंड मास्टर मेलोस राजा के कहने पर रेनेरा को एक टी देते हैं ताकि वो इस पूरे कांड के बाद प्रेग्नेंट ना हो। Episode 5 शुरू होता है वेल के दिखने से। डेमन टारगेरियन अपनी वाइफ लेडी रेया रॉस का मर्डर कर देता है। दूसरी तरफ किंग्स लैंडिंग से जाने से पहले sir Otto Hightower queen Alicent को चेतावनी देते हैं कि रेनेरा के आयरन थ्रोन पर बैठते ही उसके दोनों बेटे उसके लिए खतरा बन जाएंगे। रेनेरा और सर लेनोर वेलारियन का रिश्ता पक्का हो जाता है, जिससे लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन बहुत खुश होते हैं। रेनेरा जानती है कि लेनोर को लड़कियां नहीं लड़के पसंद हैं, इसीलिए वो उसके आगे आइडिया रखती है कि दोनों अपने अपने पिता की बात माने और अपनी रॉयल ड्यूटीज पूरी करें, राज्य को एक वारिस देने का, जिसके बाद दोनों अपने अपने लवर्स के पास चले जाएं। इस आइडिया से लेनोर को कोई प्रॉब्लम नहीं थी। सर क्रिस्टन भी रेनेरा को आइडिया देते हैं कि वो दोनों एसोस भाग जाएं और नए नाम अपना ले। रेनेरा रियान को लेकर अपनी ड्यूटी जानती थी, इसीलिए वो मना कर देती है, ये कहते हुए कि अभी हम जो कर रहे हैं वो करते रहें। आगे एलिसेंट सर क्रिस्टन से पूछती है डेमन और रेनेरा के बीच के रिश्तों के बारे में, पर क्रिस्टन को एलिसेंट का सवाल समझ नहीं आता और वो कबूल करता है कि वो रेनेरा का लवर है। रेनेरा और लेनोर की सगाई सेलिब्रेशन के टाइम किंग विसरिस स्पीच दे रहे होते हैं, तभी उनकी स्पीच के बीच में क्वीन एलिसेंट आती है ग्रीन गाउन में। ये सिग्नल कलर है क्वीन एलिसेंट के पिता ऑटो के हाउस हाई टावर का कि वो लोग लड़ाई के लिए तैयार हो जाएं। डेमन भी इस सगाई में आता है। लेडी रिया रॉयस का कजन डेमन के सामने आता है ये बोलते हुए कि उसे उसके कामों के लिए छोड़ा नहीं जाएगा, पर डेमन लेडी रिया के मर्डर से डिनाई कर देता है और कहता है कि वो जल्दी ही आएगा अपनी पत्नी की जमीन लेने। लेनोर का लवर सर जॉफ्री लॉनमाउथ सगाई में समझ जाता है कि सर क्रिस्टन कोल रेनेरा का लवर है, जो कि उसके पास जाता है उससे बात करने, पर क्रिस्टन को लगता है कि जॉफ्री उसे ब्लैकमेल करने की धमकी दे रहा है, जिसके बाद वो उसे बुरी तरह मार देता है, जिससे लेनोर टूट जाता है और सारे मेहमान दहशत में आ जाते हैं। तब बिना किसी गेस्ट के रेनेरा और लेनोर की शादी होती है, जहां शादी होते ही किंग विसरिस बेहोश हो जाते हैं। दूसरी तरफ क्वीन एलिसेंट क्रिस्टन कोल को रोकती है खुदकुशी करने से। Episode 6 शुरू होता है 10 साल के टाइम जंप के साथ, जहां क्वीन एलिसेंट के साथ किंग विसरिस के 3 बच्चे हैं, एगॉन, एमंड और हेलेना टारगेरियन, और रेनेरा और लेनोर वेलेरियन के 2 बच्चे हो चुके हैं, जैकेरिस और लूसरिस वेलेरियन, और एक बच्चा अभी हुआ है जिसका नाम सर लेनोर के लवर, जिसकी उनकी सगाई में डेथ हो गई थी, उसके नाम पर रखा गया, जॉफ्री वेलेरियन। पर एक प्रॉब्लम थी, इन तीनों बच्चों के बालों का रंग रेनेरा के बालों के रंग जैसा नहीं था, ना ही लेनोर के बालों जैसा। पर क्वीन एलिसेंट के सवाल उठाने पर कि लेनोर वेलेरियन इन बच्चों का बाप नहीं है, किंग विसरिस ने समझाया कि बच्चों के बालों का रंग अलग हो सकता है। क्वीन एलिसेंट फिर अपने बेटे एगॉन को जाके समझाती है कि उसे रेनेरा के क्लेम के लिए डिस्प्यूट करना होगा, क्योंकि विसरिस का पहला बेटा होने के नाते वो हमेशा रेनेरा के लिए खतरा है और इसीलिए उसकी लाइफ हमेशा खतरे में है। डेमन ने लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन की बेटी लीना वेलारियन से शादी कर रखी है और उसकी 2 बेटियां हैं, बेला और रेना। ये सभी एसोस की फ्री सिटी पेंटोस जाते हैं, जहां का प्रिंस उन्हें लॉर्ड बनाने की बात करता है, जिसके बदले में वो उनका साथ दे वापस खड़े हो रहे ट्रायर्की के खिलाफ। उसी दौरान लेना अपने बच्चों को जन्म देने की कोशिश करते करते थक जाती है और बहुत परेशान होकर अपने ड्रैगन वेगार को कहती है कि वो उसे जला दे। किंग्स लैंडिंग में सर क्रिस्टन अब एलिसेंट के साथ हैं। वो सर हार्विन पर अटैक कर देता है, ये इशारा करते हुए कि हार्विन ही रेनेरा के बच्चों का बाप है। परिवार में दिख रही तनाव को कम करने के लिए रेनेरा प्रस्ताव रखती है कि उसके बड़े बेटे जैकरिस की शादी एलिसेंट की बेटी हेलेना से हो जाए, जिसके लिए क्वीन एलिसेंट मना कर देती है, क्योंकि उसको भरोसा है कि जैकरिस लेनोर का बेटा नहीं है। सर क्रिस्टन से हुई लड़ाई के बाद किंग विसरिस का हैंड सर लाइनल स्ट्रॉन्ग अपने बेटे को लेकर जाते हैं हेरन हॉल कासल। ये बार बार कहा जा रहा है कि सर हार्विन ही रेनेरा के तीनों बच्चों के पिता हैं। दूसरी तरफ क्वीन एलिसेंट की बात होती है हैंड सर लायनल स्ट्रॉन्ग के छोटे बेटे लैरी स्ट्रॉन्ग से, जिससे वो कहती है कि वो चाहती है कि उसके पिता सर ऑटो वापस हैंड बन जाएं। लैरिस तीन क्रिमिनल्स को यूज करता है हेरन हॉल में आग लगाने के लिए, जिसमें लायनल और हार्विन मारे जाते हैं। इस इवेंट के बाद रेनेरा किंग्स लैंडिंग से चली जाती है टारगेरियन हाउस के कासल ड्रैगनस्टोन में, जहां वो अपने पति बच्चों के साथ लेनोर के खास दोस्त सर कार्ल कॉरी को भी ले आती है। एपिसोड 7 में किंग विसरिस और उनकी कोर्ट डेमन की वाइफ और लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन की बेटी लेडी लेना की अंतिम संस्कार में हिस्सा लेते हैं। विसरिस यहाँ अपने भाई डेमन के बीच रिश्ता नहीं सुधार पाते, पर रेनेरा और डेमन एक दूसरे से मिलते हैं और इंटीमेट होते हैं। दूसरी तरफ विसरिस और एलिसेंट का छोटा बेटा प्रिंस एमंड उस समय के सबसे बड़े ड्रैगन वेगार को क्लेम कर लेता है, जो कि बिलोंग करता है लेडी लेना को। इसीलिए लेडी लेना की बेटियों और एमंड के बीच झड़प हो जाती है। उसी बीच रेनेरा का दूसरा बेटा ल्यूसिरिस एमंड की एक आंख चाकू से स्लैश कर देता है। जब ये बात एलिसेंट को पता चलती है तो विसरिस के वेलेरियन स्टील खंजर लेकर ल्यूसिरिस की आंख लेने के लिए आगे बढ़ती है, पर रेनेरा उसके आगे आ जाती है, जिससे एलिसेंट उसके हाथ पर चोट कर देती है। जिसके बाद उन दोनों की झड़प के बीच विसरिस को सुनाई देता है कि लोग रेनेरा के बच्चों को नाजायज बोल रहे हैं। तब किंग विसरिस हुक्म सुनाते हैं कि जिसने भी आज के बाद ऐसी बातें उठाई उसकी जबान काट ली जाएगी। जिसके बाद ऑटो हाई टावर अपनी बेटी एलिसेंट को भरोसा दिलाते हैं कि एमंड का वेगार को क्लेम करना उनको जीत के और करीब ले जा रहा है। रेनेरा और डेमन एक होते हैं एलिसेंट और उसके परिवार के खिलाफ। दूसरी तरफ लॉर्ड कॉर्लिस की पत्नी लेडी रेनीज अपने हस्बैंड को सजेस्ट करती है कि उनकी जमीन ड्रिफ्ट मार्क उनकी मरी हुई बेटी लेडी लेना की बेटी बेला को दी जाए, ताकि उनका ड्रिफ्ट मार्क एक सच्चे वेलारियन के पास जाए, क्योंकि रेनेरा और उनके बेटे लेनोर के बच्चे सही में नाजायज हैं। दूसरी तरफ लेनोर का अच्छा दोस्त सर कार्ल लेनोर के सामने आता है और उसको मार देता है और पीछे छोड़ जाता है एक जली हुई बॉडी, जिसके बाद डेमन और रेनेरा अकेले में शादी कर लेते हैं अपने पुराने वेलेरियन ट्रेडिशन में, ताकि टारगेरियन वंश आगे बढ़ता रहे। दूसरी तरफ पता चलता है कि लेनोर ने अपनी मौत का झूठा नाटक रचा था ताकि वो कार्ल के साथ कहीं भाग जाए। एपिसोड 8 में 6 साल बाद लॉर्ड कॉर्लिस वेलेरियन स्टेपस्टोन्स की लड़ाई में बहुत घायल हो गए थे। उनका भाई सर वेमंड किंग्स लैंडिंग में याचिका रखता है कि उसे लॉर्ड कॉर्लिस के बाद ड्रिफ्ट मार्क मिले, ना कि रेनेरा के बेटे ल्यूसिरिस को, क्योंकि वो नाजायज है। रेनेरा और डेमन जिनके दो बच्चे और हुए हैं, एगॉन टारगेरियन और विसरिस टारगेरियन, वो भी किंग्स लैंडिंग आते हैं वेमन के क्लेम से खुद को डिफेंड करने। पर रेनेरा के पिता किंग विसरिस की तबीयत अब बहुत बिगड़ चुकी है, उनका शरीर खराब हो चुका है और वो पूरी तरह अपने आप में नहीं है, इसीलिए उनकी जगह क्वीन एलिसेंट और राजा के हैंड सारा राज्य संभाल रहे हैं। प्रिंस एगॉन जब एक हैंड मेडन के साथ जबरदस्ती करता है तब क्वीन एलिसेंट इस बात को ढकने की कोशिश करती है। दूसरी तरफ रेनेरा लॉर्ड कॉर्लिस की वाइफ रेनीस के पास जाती है उसका सपोर्ट लेने, ये प्रस्ताव रखते हुए कि उनकी पोती बेला की शादी उसके बेटे लुसरिस से कराई जाए। फिर रेनेरा बेड पर आधे होश में पड़े विसरिस के पास जाती है कि उसके पिता उसे इस क्लेम से बचाएं, जहां वो उनके पूर्वज पहले एगॉन द कॉन्करर के सपने की बात भी करती है, जहां वो प्रिंस दैट वाज प्रॉमिस भी बोलती है। वेमन का पिटीशन राजा के हैंड के सामने आता है, पर इससे पहले कोई बहस शुरू हो किंग विसरिस अपनी कमजोर हालत में वहां आते हैं। उनका भाई डेमन उनकी मदद करता है आयरन थ्रोन पर बैठने में और तब वेमन की याचिका सुनी जाती है, जहां वेमंड चिल्लाकर बोलता है कि रेनेरा के बच्चे नाजायज हैं, जिसपे विसरिस अपनी वेलेरियन खंजर निकाल लेते हैं वेमंड की जबान काटने के लिए, पर तभी डेमन अपनी पत्नी की बेइज्जती के लिए वेमंड का सर आधा ले जाता है अपनी वेलेरियन तलवार डार्क सिस्टर से। किंग विसरिस ल्यूसिरिस को ड्रिफ्टमार्क का वारिस घोषित करते हैं, जिसके बाद पूरा परिवार एक होता है खाना खाने के लिए। अपने परिवार को एक देखकर विसरिस को बहुत खुशी होती है, पर उनको वापस देखरेख की जरूरत पड़ती है और उनके जाते ही एलिसेंट का बेटा एमंड लड़ाई शुरू कर देता है फिर से नाजायज वाली बात की तरफ इशारा करते हुए, पर जब उसके आगे डेमन खड़ा होता है तो वो चुपचाप वहां से चला जाता है। ये सब एलिसेंट की नौकरानी देख रही होती है, जो कि इसकी और हर पल की खबर डेमन की जो रखेल हुआ करती थी मिसेरिया उसे देती है। किंग विसरिस अपने मौत के करीब एलिसेंट से एगॉन द कॉन्करर का सपना बड़बड़ाते हैं, जिससे एलिसेंट को लगता है कि विसरिस उनके बेटे एगॉन की बात कर रहे हैं। Episode 9 में किंग विसरिस के मरते ही उनके hand sir Otto small council को बताते हैं कि राजा ने मरते हुए कहा है कि एगॉन अगला राजा बने। हनी हॉल्ट के लॉर्ड और विसरिस के master of coin lord Beesbury इसका विरोध करते हैं, पर तभी सर क्रिस्टन कोल उन्हें मार देता है। किंग्स गार्ड और लॉर्ड कमांडर हैरल्ड वेस्टरलिंग अपने पोस्ट से रिजाइन कर देते हैं। ऑटो विसरिस की डेथ को सीक्रेट रखता है ताकि काउंसिल ने जो फैसला लिया है वो मजबूत रह सके, जिसके बाद वो महल में मौजूद नोबल हाउसेस के लॉर्ड्स को मजबूर करते हैं एगॉन का साथ देने के लिए, और जो लॉर्ड नहीं मानते उन्हें जेल में डाल दिया जाता है या मार दिया जाता है। ऑटो चाहता है कि एगॉन फैसला सुनाए रेनेरा को मारने का, जबकि एलिसेंट चाहती थी कि रेनेरा को देश निकाला घोषित किया जाए, और इसीलिए वो दोनों प्रिंस एगॉन को ढूंढने भी निकल जाते हैं जो कि कासल में नहीं था। ऑटो किंग्स गार्ड जुड़वा भाई सर एरिक और सर एरिक को भेजते हैं ताकि उनको एगॉन पहले मिले और रेनेरा को मरवाने का फरमान जारी करवा पाए, जबकि एलिसेंट सर क्रिस्टन और एमन को भेजती है एगॉन को लाने ताकि रेनेरा को देश निकाला घोषित किया जाए। जुड़वा भाई एगॉन को पहले ढूंढ लेते हैं, पर क्रिस्टन और एमन जबरदस्ती उनसे उसे ले जाते हैं। एलिसेंट के करीबी लॉर्ड लैरी स्ट्रॉन्ग उन्हें बताते हैं कि उनकी नौकरानी के साथ साथ और भी गुप्तचर है महल में, जिसमें एलिसेंट कहती है कि इन गुप्तचरों में जो सबसे ऊपर है उसे खत्म करो। फिर एलिसेंट एगॉन को मनाती है कि वो अपना हक ले। किंग्स लैंडिंग के लोगों को ड्रैगन पिट ले जाया जाता है, जहां एगॉन का राज तिलक होगा। लॉर्ड कॉर्लिस वेलारियन की वाइफ प्रिंसेस रेनीज भी वहीं थी। उन्हें एगॉन का राजा बनना मंजूर नहीं था। उनको जुड़वा भाइयों में से एक सर एरिक आजाद करवाते हैं और वो ड्रैगन पिट के नीचे अपने ड्रैगन मेलिस के पास जाती है। एगॉन का राज तिलक होता है, जहां उसे उसके पूर्वज एगॉन द कॉन्करर का क्राउन पहनाया गया। किंग्स लैंडिंग की जनता खुश होती है, पर तभी रेनीज अपने ड्रैगन मेलिस पर सवार ड्रैगन पिट का सरफेस तोड़कर सबके सामने आती है। आसपास मौत और अफरा तफरी थी। रेनीज एगॉन के साथ साथ सबकी जान ले सकती थी, पर वो सबको छोड़ देती है और अपने ड्रैगन पर निकल जाती है किंग्स लैंडिंग से बाहर। सीजन फिनाले शुरू होता है प्रिंसेस रेनीज के ड्रैगन स्टोन आने से और रेनेरा को ये बताने से कि किंग विसरिस अब नहीं रहे और उसके सौतेले भाई एगॉन को उनकी राजगद्दी दी गई है। इस खबर का असर प्रेग्नेंट रेनेरा पर अच्छा नहीं होता और उसकी बच्ची समय से पहले बाहर आ जाती है और नहीं बचती है। डेमन रेनेरा पर जंग का दबाव बनाता है, तभी जुड़वा भाइयों में से एक सर एरिक वहां आता है विसरिस का क्राउन लेकर, जिसे पहनाया जाता है रेनेरा को और वो कहलाती है वेस्टेरोस की क्वीन। दूसरी तरफ सर ऑटो हाईटावर रेनेरा को क्या रियायत यानी कंसेशन मिलेगी ये बात रखते हैं, जहां उसे उसका रॉयल टाइटल और ड्रैगन स्टोन रखने की छूट है और उसके बेटे लुसरिस को ड्रिफ्टमार्क मिलने की छूट है। ड्रैगन स्टोन में डेमन को गुस्सा आता है जब रेनेरा उसे बताती है कि रियाल्म को एक करना ज्यादा जरूरी है, जहां वो उसे एगॉन द कॉन्करर का सपना भी बताती है कि नॉर्थ से कौन सा खतरा आने वाला है। लॉर्ड कॉर्लिस आते हैं और रेनेरा की साइड लेते हैं, जिसे ब्लैक फैक्शन नाम दिया जाता है। डेमन और ड्रैगन राइडर्स को अपने साथ जोड़ने की बात करता है, जहां वो जगाने जाता है बड़े ड्रैगन वर्मिथॉर को। प्रिंस जैकरिस और लूसरिस को भेजा जाता है हाउस एरेन, जो कि रेनेरा का ननिहाल है, हाउस स्टार्क जो कि अपनी कसम कभी नहीं भूलते, और हाउस बराथियन की तरफ जो कि हाउस टारगेरियन के कजन भी लगते हैं। ल्यूसिरिस अपने ड्रैगन पर जाता है हाउस बराथियन के कासल स्टॉर्म्स एंड पर लॉर्ड बोरोस बराथियन को उनके पिता की कसम याद दिलवाने कि उन्होंने ऑलरेडी रेनेरा को वारिस माना था, पर वहां वो देखता है प्रिंस एमंड ऑलरेडी वहां है, जहां एमंड पॉलिटिकल अलायंस बिठा चुका था लॉर्ड बोरोस बराथियन की बेटी से शादी की बात करके, जबकि रेनेरा ने उसे कुछ ऑफर नहीं किया। तभी एमंड ल्यूसिरिस को लड़ने के लिए चैलेंज करता है, पर लॉर्ड बोरोस उन्हें रोकता है। तब ल्यूसिरिस अपने ड्रैगन एरेक्स पर चला जाता है, पर एमंड वेगार पर बैठकर उसके पीछे आता है। दोनों ड्रैगन अपने ड्रैगन राइडर्स की बात नहीं मानते और ल्यूसिरिस का एरेक्स एमंड के वेगार पर आग छोड़ता है, जिसके लिए वेगार ल्यूसिरिस और एरेक्स दोनों को खा जाता है। एमंड को इसकी उम्मीद नहीं थी। ये बात रेनेरा तक पहुंचती है और रेनेरा गुस्से से भर जाती है। तो दोस्तों ये था recap House of Dragon season 1 का। बचा दिया ना आपके कई घंटे, वो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स के साथ। मैं नए सीजन के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ, पर मैं जानना चाहूंगा कि season 1 में आपका फेवरेट मोमेंट कौन सा था। विसरिस के आयरन थ्रोन की तरफ जाने वाली वॉक मेरी फेवरेट है। और आप ये भी बताएं कि आप किस साइड को सपोर्ट करते हैं, ग्रीन साइड या ब्लैक साइड। पर फिर भी अगर उनसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको उसको नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज हमें कमेंट पर जरूर बताएं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें, हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप DC यूनिवर्स की डीप नॉलेज रखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी इनजस्टिस गॉड्स अमंग अस सीरीज रिकमेंड करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.